जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूँ आपका BPSC TRE 3.0 एग्जाम के लिए एवं 4.0 एग्जाम के लिए मैं टेस्ट सीरीज करा रहा हूँ और ये टेस्ट सीरीज नंबर है आपका फोर। ये जनरल स्टडीज का पार्ट है, ठीक है। तो चलिए आज इसमें हम लोग देखने देखते हैं चालीस क्वेश्चन, ठीक है, जो आपका सभी वन टू फाइव या सिक्स टू एट या नाइन टेंथ या इलेवन ट्वेल्थ सभी के लिए ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो ये देखिए जो क्वेश्चन बोला गया है इसको सॉल्व करके एम का मान निकालना है, तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमने क्या किया है, ये सवाल को पहले पहले जैसे दिया था वैसे लिख दिया है। इसके बाद देखिए क्या किया हूँ, इसके बाद हमने क्या किया है, ये ऊपर लिख दिया हूँ और ये जो भाग में है उसको नीचे लिखा हूँ, ये पावर में है जैसे लिख दिया हूँ, ये इक्यासी है उसे लिख दिया हूँ। आगे क्या किया हूँ कि नीचे से जब ये आधार ये आधार सेम है तो इसका पावर नीचे वाला ऊपर जाके घट जाएगा, ऊपर वाला प्लस में रहेगा और ये नीचे वाला जाके माइनस हो जाएगा। आई जैसे है वैसे छोड़ दीजिए। आगे बढ़िएगा तो देखिए तीन है और इसमें दोनों में हमें m कॉमन मिल रहा है, तो m कॉमन ले लिए तो m माइनस क्या बचेगा यहाँ टू, और ये एक बटा m है, m से m क्या कर देंगे काट देंगे, तो थ्री के पावर m माइनस टू बचेगा और इक्यासी को हम तीन के पावर चार लिख सकते हैं, तीन को चार बार गुना करिएगा तो इक्यासी आ जाएगा। अब भाई आधार से आधार तो खत्म हो जाएगा चूंकि सेम है, तो पावर से पावर बराबर हो जाएगा। तो देखिए पावर से पावर बराबर कर दिए, ये माइनस दो उस पार जाएगा तो प्लस दो हो जाएगा, तो चार आ दो कितना हो जाएगा छः, एम का मान हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो लीजिए इसका आंसर छः, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया। आगे बात करते हैं, ये वाला देखिए, ये देखिए ये क्वेश्चन कहा जा रहा है कि ए बी सी डी एक आयताकार कागज का टुकड़ा है, यदि ए बी का मान 20 सेंटीमीटर, बी सी के मान 14 सेंटीमीटर, तो इस कागज के टुकड़े बी सी को व्यास मानकर एक अर्धवृत्ताकार टुकड़ा काट लिया जाता है, तो कागज के शेष भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो चलिए निकाल के दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए आयता एक हमने आयत बना दिया जिसका नाम ए बी सी डी लिख दिया, आयताकार कागज, और इसमें बोला था कि बी सी ए बी का मान 20 सेंटीमीटर किताब में बोला था, बी सी बोला था 14 सेंटीमीटर, और बोला था कि बी सी को व्यास मानकर एक अर्धवृत्ताकार काटना था। तो काट लेने के बाद में जो शेष बच रहा है ये ये वाला छायांकित वाला भाग, इसका आपको क्षेत्रफल निकालना है शेष भाग का। तो हम कैसे निकालेंगे, तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले हम इस आयत का निकालेंगे, तो पूरे आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे तो टोटल निकल जाएगा, और इस टोटल में से अर्धवृत्त का क्षेत्रफल जो काटा हुआ है इसको घटा देंगे तो ये शेष वाला बच जाएगा। तो वही हमने किया है। देखिए आयत का क्षेत्रफल और वृत्त का क्षेत्रफल, कागज के शेष भाग का क्षेत्रफल निकालना है तो घटा दे, कर देंगे। तो देखिए आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई कितना था बीस और चौड़ाई कितना था चौदह, और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक बटा दो पाई आर स्क्वायर होता है, एक बटा दो पाई आर स्क्वायर सूत्र होता है, तो एक बटा दो पाई के मान बाईस बटा सात, आर स्क्वायर मतलब आर के मान, देखिए व्यास कितना दिया था चौदह दिया था, तो आधा करेंगे तो त्रिज्या निकलेगा, तो चौदह बटा दो, चौदह बटा दो, दो बार लिख देंगे त्रिज्या हो जाएगा।
ओके, अब इसको काट कूट करिए, इसको काटिएगा तो ग्यारह, सात से काटिएगा तो दो, फिर इसको काटिएगा तो सात, और फिर ये दो से काट लीजिएगा तो आपका कितना बचेगा, सात गुने ग्यारह यानी सतहत्तर, और इसको गुना करिएगा दो सौ अस्सी, घटाइएगा तो दो सौ तीन सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दो सौ तीन centimetre square option number C. आगे देखते हैं ये वाला देखिए, कह रहा कि धनात्मक संख्या अगर के को, के को क्या करना है, जब उसका तीस परसेंट से गुना कर दिया जाए, कोई संख्या है के और उसके संख्या से तीस परसेंट का से गुना किया जाता है तो प्राप्त जो संख्या होगा के से एक सौ सत्तर परसेंट अधिक होगा, तो के का मान ज्ञात करें। तो सिंपल देखिए, तो देखिए इसको हम कैसे बनाएंगे, तो हम क्या करेंगे, बोला है कि संख्या के, के लिख देता हूँ और इस के का कितना परसेंट, तीस परसेंट से गुना करना है। चलिए तीस परसेंट से गुना करते हैं, तीस बटा सौ लिखना पड़ेगा, तीस परसेंट मतलब तीस बटा सौ। फिर इस जो संख्या है इसका क्या बोल रहा है कि एक सौ, एक सौ सत्तर परसेंट ज़्यादा है संख्या, तो एक सौ सत्तर यानी सौ, तो सौ में हम एक सौ सत्तर जोड़ेंगे तो दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर परसेंट ज़्यादा बोला है, ओके संख्या का। अब काम कर लीजिए, काट कूट कर लीजिए, बन जाएगा। तो देखिए सौ से सौ खत्म हो गया, ये जीरो से जीरो खत्म हो गया, तीन नौ सत्ताईस नौ बार में है के से के खत्म, तो है एगो के बचेगा, यानी के का मान उधर कितना नौ बच रहा है, तो आंसर आएगा के का मान नौ, जो कि ऑप्शन में कहीं नहीं दिया है, तो इसलिए इसका उत्तर ई होगा। आगे बात करते हैं ये वाला देखिए, कह रहा कि धारा के, धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा, शांत जल में एक आदमी की तैरने की चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है, तो धारा के दिशा में ये छब्बीस किलोमीटर तैरने के लिए कितना समय लेगा, तो समय निकालना है, तो दूरी बटा चाल, तो दूरी कितना दिया है छब्बीस किलोमीटर प्रति घंटा, ओके किलोमीटर दिया है, छब्बीस किलोमीटर दिया है, टाइम निकालना है मेरे को। अब इसके बाद में तो क्या हो जाएगा बटा चाल, चाल क्या है, ये दोनों एक ही दिशा में है, बोल रहा है ना कि ये जो धारा की चाल है और ये शांत जल में आदमी की चाल है और प्रवाह की दिशा में ही तैर रहा है आदमी, यानी कि दोनों एक ही दिशा है तो दोनों जुड़ जाएगा, तीन और प्लस है तीन किलोमीटर है और पाँच किलोमीटर है, तो तीन और प्लस पाँच दोनों जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा आपका, आई यहाँ पे क्या हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा इसका दिया है, तो किलोमीटर से किलोमीटर कट जाएगा, नीचे ए, ए, घंटा बच जाएगा। अब है छब्बीस आई बटा पाँच आ तीन आठ, छब्बीस बटा आठ बचेगा। अब इसी को सॉल्व करना है तो छब्बीस बटा आठ को सॉल्व करिएगा तो इसका काटिएगा तो चार दूना आठ, चार दूना आठ और तेरह दूना छब्बीस, यानी तेरह बटा चार आ रहा है। और तेरह को तेरह बटा चार को पूर्णांक तोड़ लीजिए, तेरह बटा चार को पूर्णांक कैसे तोड़ेंगे तो तीन चौके बारह आ एक तेरह, यानी इतना घंटा आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी आंसर कर लीजिए। आगे बात करते हैं ये वाला देखिए, कह रहा कि जब एक जार में चौबीस को कंचा है, कुछ हरा है और शेष नीला है, तो इस जार में यादृच्छिक एक कंचा निकाला जाता है तो कंचे हरा होने की प्रायिकता कितना बोला है दो बटा तीन है, तो नीला कितना होगा। तो चलिए निकालते हैं इसको।
तो देखिए इसके पहले वाला सवाल हमने सोल्व करके बताया, यहाँ भी देखिए लिख लीजिए। उसके बाद में अब देखिए, अब एक पैंतीस नंबर सवाल जो बोला था कि तो कंचा की संख्या अगर हम एक्स मान लेते हैं हरा वाला का, तो नीला क्या बोला था, शेष बच रहा था, यानी कि टोटल चौबीस को था, तो चौबीस को में एक्स तो मान लिए हरा है, तो शेष नीला बचेगा, तो यानी चौबीस माइनस एक्स हो जाएगा नीला। अब चलिए, अब बोला था कि हरा होने की प्रायिकता, तो हरा वाला कितना था, एक्स गो था, तो एक्स ऊपर टोटल कितना था, चौबीस गो, तो एक्स बटा चौबीस, और हरा होने की प्रायिकता कितना दिया था, दो बटा तीन दिया था, दो बटा तीन लिख दिया। अब तीन से काटेंगे इस चौबीस को आठ बार में, अब तिरछा गुना करेंगे तो ही देखिए एक्स का मान यहाँ कुछ नहीं तो एक है ना, तो एक से गुना करेंगे तो एक्स आई दो में आठ से तो आठ दूना सोलह, एक्स का मान सोलह आ गया। मेरे को नीला कंचा निकालना है, तो नीला कंचा कितना माने थे, देखिए नीला कंचा की संख्या चौबीस माइनस एक्स था, तो चौबीस माइनस एक्स, तो चौबीस एक्स का मान हमें सोलह आया, घटा देंगे तो कितना आएगा आठ, तो नीला कंचा कितना होगा आठ, तो इसका आंसर आठ होगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे बात करते हैं ये वाला देखिए, करा कि प्रथम सम दस सम प्राकृतिक संख्याओं का माध्य ज्ञात करें, तो ये तो सिंपल है, दस को सम संख्या लिख लीजिए, अब बीच वाला कर लीजिए, वही इसका हो जाएगा माध्य, ठीक है। तो देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह है ना, फिर सोलह फिर अठारह और फिर बीस। अब देखिएगा यहाँ से तो बीच में कौन पड़ेगा, चार गो इधर छोड़ दीजिए, चार गो इधर छोड़िए, तो बीच में आपका दस और बारह पड़ेगा, तो दस और बारह दोनों को जोड़िएगा तो बाईस आएगा, और दो से भाग दीजिएगा तो कितना हो जाएगा ग्यारह, तो यही इसका आंसर होगा, बीच वाला जो होगा था माध्य, यानी ग्यारह आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि माध्य माध्यिका और बहुलक के बीच संबंध बता रहा है, पूछ रहा है, तो माध्य माध्यक और बहुलक के बीच संबंध देखिए बताता हूँ आपको। तो देखिए माध्य एक्स दिया है, माध्यिका वाई दिया है, बहुलक को जेड दिया है। तो देखिए माध्य माध्यक बहुलक निकालने का एक फार्मूला होता है, तीनों संबंध सूत्र यही होता है। तो बहुलक की जगह हमें जेड भर दिया, तीन है माध्यिका वाई था, और है माध्य कितना था एक्स दिया था, ये दो है तो दो सूत्र में, यानी इतना इतना आंसर हो जाए, लेकिन इतना आंसर ऑप्शन में नहीं दिया है, इसको थोड़ा सा और कुछ करते हैं, इधरों जेड एक्स घटा लेते हैं, इधरों एक्स घटा लेते हैं, तो ये जेड माइनस एक्स हो गया, आई थ्री वाई आई तीन वो एक्स हो जाएगा। अब थोड़ा सा हम क्या किए हैं देखिए, इसको हम उलट दिए हैं माइनस कॉमन करके, तो ये माइनस में था एक्स तो प्लस में लिखे हैं, प्लस में था तो माइनस में, इसको हाई माइनस में था तो प्लस में, हाई माइनस में, प्लस में है तो माइनस में, मतलब माइनस कॉमन करके काट दिए, माइनस क्या चिन्ह बदल दिए सबका। तो यहाँ पे इतना बराबर क्या है, तीन कॉमन काट लेते हैं तो वाई एक्स माइनस वाई, जो कि ऑप्शन में यही आंसर दिया है, ठीक है। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, तो यही इसका आंसर होगा। तो देखिए कौन सा उत्तर हो गया, तो कौन सा उत्तर हो गया यहाँ पे देख लीजिए, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है, यही इसका आंसर दिया है। आगे बात करते हैं ये वाला, करा के समानांतर श्रेणी में ये जो संख्या दिया है, है ना, इसका सर्वांतर निकालना है। सर्वांतर मतलब दो पदों के बीच का अंतर, यानी डी निकालना है। तो डी निकालने का formula T two minus T one, okay. तो देखिए टी टू दूसरा टर्म कितना है, पाँच बटा चार में से क्या घटाना है, ये तीन बटा चार पहला टी वन। अब घटाएंगे तो ऊपर पाँच में से तीन घटेगा तो दो, और नीचे एलसीएम लेंगे तो चार आएगा, यानी दो बटा चार, इसको काटेंगे तो एक बटा दो आ जाएगा, कितना आएगा एक बटा दो। तो एक बटा दो कहने है, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो गया। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ से अब शुरू हुआ कौन सी, जी के जी एस का क्वेश्चन शुरुआत हुआ। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इसको पढ़िए कि।
अप्रैल 2024 में, अप्रैल 2024 में एसो, एसोचैम, एसोचैम के अध्यक्ष का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा आपका संजय नायर। संजय नायर जो है अप्रैल 2024 में एसोचैम का क्या है, वो पदभार है ना, अध्यक्ष वाला जो पदभार है ग्रहण किए हैं, याद रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, तो ये आपका करंट अफेयर से क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए 40 नंबर क्वेश्चन, 40 नंबर में बोला गया है कि मार्च, मार्च 2024, मार्च 2024 में पहला भारत स्टीम बॉयलर एक्स, एक्सपो 2024 कहाँ शुरू किया गया? तो देखिए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका बी, गुवाहाटी। ये मार्च 2024 में पहला भारतीय स्टीम बॉयलर एक्सपो ये 2024 कहाँ शुरू किया गया? तो गुवाहाटी में शुरू किया गया, इसको याद रखना है, ठीक है। और हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय द्वारा गुवाहाटी में पहले डिजिटल इंडिया फ्यूचर स्किल्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी भी किया गया, ठीक है, याद रखिएगा इसको भी। चलिए अगला देखते हैं। देखिए अगला, कौन सा देश गर्भपात को संवैधानिक अधिकार का दर्जा देने वाला विश्व का पहला देश बना है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फ्रांस बना है। कौन बना है? फ्रांस, याद रखिएगा, ठीक है। और ये भी बात याद रखिएगा कि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन जो थे उसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च 2024 पर देश की महिलाओं को बड़ा तोहफा स्वरूप गर्भपात को संवैधानिक अधिकार का भी दर्जा दिया गया, ये भी बात आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी याद रखिएगा, 8 मार्च को मनाया जाता है, ये भी बात याद रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए युवा उद्यमी विकास अभियान शुरू किया? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश। कौन जी? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में आपका याद रखिएगा लोकसभा के सीट कितना है? तो अस्सी, अस्सी गो है, ठीक है, कितना है? 80 गो, ये भी बात आप याद रखेंगे। और अभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री तो आपको पता ही होगा आदित्यनाथ योगी। अगला क्वेश्चन है, नौसेना अध्यक्ष, नौसेना अभ्यास कैटलस एक्सप्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सेशल्स ने। कहाँ पे? सेशल्स में किया गया, याद रखिएगा। ओके, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये वाला देखिए, भारत में आयोजित एक इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीतने वाले क्रिस्टन, क्रिस्टीना एस्पिंजकोवा की देश की है? तो ये इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, चेक गणराज्य की है। अगला क्वेश्चन है कि 17 से 21 फरवरी 2014 तक अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव के ग्यारहवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा चंडीगढ़ में किया गया। कहाँ किया गया? तो चंडीगढ़ में किया गया, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस, हाल ही में किस नोबेल पुरस्कार भारतीय विजेता के द्वारा सपनों की रोशनी नामक पुस्तक का विमोचन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी। कौन थे? कैलाश सत्यार्थी, याद रखिएगा। और नोबेल पुरस्कार अगर जीतने, पहला नोबेल पुरस्कार किनको दिया गया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को, है ना। पुरुष में, महिला को अगर बात किया जाए तो मदर टेरेसा को, ये भी बात आप याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ सत्ताईस में कांग्रेस ने साइमन कमीशन के बायकॉट को लेकर उस किसके सभापतित्व के अंतर्गत निर्णय लिया? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, M A Ansari, M A Ansari, ठीक है। और पंडित जवाहरलाल ये भारत के पहला क्या थे? प्रधानमंत्री थे, ये भी बात याद रखिएगा। और इन्हीं के जन्म दिवस के रूप में बाल दिवस चौदह नवंबर को मनाया जाता है, ये भी बात याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 1918 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार प्रस्तावों को किसके द्वारा अपर्याप्त, असंतोषजनक एवं निराशाजनक माना जा गया? तो इसका आंसर होगा तिलक, तिलक के द्वारा, ठीक है। कौन थे? तो तिलक का नाम सुने हैं, वही है बाल गंगाधर तिलक, इनका पूरा नाम होता है। तो बाल गंगाधर तिलक ने ही ये किए थे, ओके। अब अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए, कह रहा है कि धन के प्रवाह के प्रश्न को प्रथम बार किस भारतीय राष्ट्रवादी ने उठाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, Dada Bhai Naoroji. कौन थे? दादा भाई नौरोजी ने उठाया था धन के प्रवाह के प्रश्न को प्रथम बार दादा भाई नौरोजी ने भारतीय राष्ट्रवादी में, राष्ट्रवादी ने उठाया था, याद रखिएगा, ओके। और आगे, आगे बात यह भी याद रखिएगा कि दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक poverty and on British rule in India में धन प्रवाह के का वर्णन किया है और यह पुस्तक 1901 में अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित हुई थी, ये भी बात आपको याद रखना है।
अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, पचास नंबर। अब देखिए, ये देखिए कह रहा है कि किसने तिलक को भारतीय अशांति का जनक वर्णन किया है, माने वर्णित किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, Valentine Chirol ने, ठीक है, वैलेंटाइन चिरोल ने किया था। ओके, अगला सवाल देखते हैं। ये देखिए, भारतीय नागरिक सेवा से ए यो ह्यूम कब सेवानिवृत्त हुए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ बेरासी ईस्वी में। ओके, अगला सवाल देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कंपनी के शासन के विरुद्ध हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र था, यह किसने लिखा? तो यह किसने लिखा था? तो जेम्स आउट आउट्रेम, कौन था उन, उनका नाम क्या था? तो जेम्स आउट्रम्प नाम था, आउट्रम्प, ठीक है, जेम्स आउट्रम। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय ग्रामीण उद्योग संघ को किसकी पहल पर स्थापित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत में कितने विश्वविद्यालय थे? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में आपका बीस गो विश्वविद्यालय था, याद रखिएगा, ठीक है। और ये भी बात याद रखिएगा कि सबसे पहला विश्वविद्यालय, सबसे बड़ा वाला जो है अपने बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय है, याद रखिएगा पहले से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अर्ध शुष्क जलवायु परिस्थितियों और परिष्कृत मिट्टी में उगाई जाने वाली वह फसल जो खाद्य फसल के साथ साथ चारों की फसल भी है, इनमें से क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मक्का है। कौन चीज है? मक्का। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत 1972 में अपना परिचालन आरंभ करने वाले बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश के सहायता से की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, USAR, USSR ने किया था, ठीक है, यूएसएसआर ने किया था, याद रखिएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं अगला सवाल। और बोकारो में याद रखिएगा, बोकारो में स्टील प्लांट का प्रथम चरण में शुरुआत किया गया था 2 अक्टूबर 1972 में, है ना। अब बोकारो को स्टील सिटी के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। और यह झारखंड के बोकार में, बोकारो में स्थित है और उन्नीस सौ चौंसठ में इसका स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए कि भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में हुई संधि, जल संधि पर किस शहर में हस्ताक्षर किया गया? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कराची में किया गया था। कहाँ पे? कराची शहर में किया गया था। अगला सवाल देखिए, भारत में निम्नलिखित में से किस पहाड़ी को ब्लू माउंटेन के नाम से जाना जाता है? ब्लू माउंटेन के नाम से किसको जाना जाता है? तो नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन के भी नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। और नीलगिरी जो है भारत के पश्चिमी घाट की पर्वतमाला है, याद रखिएगा, ठीक है।
और यह जो है भारत के किस राज्य में? तमिलनाडु का एक पर्यटक स्थल है, तमिलनाडु में पड़ता है, याद रखिएगा। अब चलते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला देखिए, डॉट में स्थित चैलेंजर डीप, चैलेंजर द्वीप जो है आपका को पृथ्वी पर ज्ञात सबसे गहरा बिंदु माना जाता है। तो पृथ्वी पर सबसे गहरा बिंदु की बात किया जा रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा मारियाना खाड़ी, मारियाना की खाड़ी इसको कहा जाता है, ठीक है। तो अब देखते हैं, ये द्वीप नहीं है, द्वीप लिखा है, ठीक है, इसको द्वीप देख लीजिएगा, ये द्वीप पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो डॉट में स्थित चैलेंजर द्वीप को पृथ्वी पर ज्ञात का सबसे गहरा बिंदु माना जाता है, तो मारियाना की खाड़ी को। अब देखते हैं साठ नंबर देखिए, तो ये देखिए साठ नंबर क्या बोला है, यहाँ पे बोला गया है कि भारत के, भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब की गई थी? तो कब की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा मई 1960 में। कब की गई थी? मई 1960 में की गई थी, याद रखिएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला देखिए, भार, भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्यम माध्य समय से डॉट डॉट आगे है, तो कितना है जी? तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच घंटे तीस मिनट। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के में महिला साक्षरता दर प्रतिशत कितना था? तो भाई कितना था? तो इसका आंसर हो जाएगा पैंसठ दशमलव चार छः परसेंट था, ठीक है। महिला की बात पूछा जाएगा तो, अब पुरुष कितना था? अगर पुरुष पूछा जाएगा तो बेरासी दशमलव एक चार परसेंट था, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं, और सबसे साक्षरता वाला राज्य कौन है अपने भारत में? तो भाई केरल है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक संग्रहालय में एक लड़का दर्पण के सामने खड़ा होता है और देखता है कि उसके प्रतिबिंब का सिरा सिर बड़ा है और शरीर साधारण है और पैर छोटे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यह दर्पण तीन अलग दर्पणों से मिलकर बना है जो ऊपर से नीचे की नीचे इस प्रकार व्यवस्थित है। तो इसको क्या बोला जाता है? तो इसको, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अवतल दर्पण, समतल दर्पण और उत्तल दर्पण, सब दर्पण में ये हो सकता है। चलिए तिरसठ अब देखते हैं अगला। चालीस परमाणु भार वाले किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ आठ दो है, तो इस तत्व के लिए निम्न में से कौन सा वाक्य उपयुक्त नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, इनमें ऑक्साइड का सूत्र CO2 है। इसमें ऑक्साइड का सूत्र क्या हो जाएगा? CO2 है। तो यही आपका गलत है, ऑक्साइड का सूत्र CO2 नहीं होगा, ये गलत बोल रहा है। इसमें आपका जब 40 परमाणु भार वाले की बात कर रहा है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इतना बता रहा है, तो इस तत्व के लिए वाक्य कौन सा उपयुक्त नहीं है, तो ये वाला नहीं हो सकता। ये तो हो सकता है आवर्त सारणी के समूह से संबंधित है, अब बीस न्यूट्रॉन होंगे, ये भी बात सही है।
ये नहीं होगा ऑप्शन सी। अगला आंसर देखते हैं, सेरिब्रम मस्तिष्क के किस भाग में पाए जाते हैं? तो सेरिब्रम जो होते हैं दोस्तों अग्र मस्तिष्क भाग में पाए जाते हैं और जिसमें सेरिब्रम की कमी रहता है वो मंद बुद्धि का आदमी होता है, उसका दिमाग थोड़ा कम रहता है सोचने समझने के, उसको थोड़ा सा हाफ माइंड भी आप बोल सकते हैं उसको, ठीक है। तो बहुत लोगों को, बहुत लेडीज लोगों, बहुत लड़की लोगों का भी क्या होता है ना कि सेरिब्रम कम हो जाता है, कम रहता है तो थोड़ा दिक्कत होता है, है ना। सब चीज़ सुंदर, पूरा बॉडी सुंदर हो लेकिन सेरिब्रम अगर कम हो जाए तो दिमाग की कमी हो जाए तो दिक्कत हो जाएगा, है कि नहीं। और ये मस्तिष्क के अग्रभाग में होता है, याद रखिएगा। अगला है, एक वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने उसके फोकस एफ और वाक्ता केंद्र के बीच सी पर, वाक्ता केंद्र सी के बीच स्थित किसी बिंदु पर रखा जाए तो प्रतिबिंब डॉट स्थिति आ, किसी बिंदु पर होगा और डॉट होगा। तो देखिए यहाँ फोकस की बात बोल रहा है और वाक्ता केंद्र की बात बोल रहा है। फोकस और जब वाक्ता केंद्र की बात बोल देगा तो याद रखिएगा कि वो वक्ता केंद्र पर ही बनेगा और बड़ा बनेगा, याद रखिएगा, ठीक है। ये तो टेंथ में आपका दिया हुआ है। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि जिंक ऑक्साइड यानी Z N O plus C carbon मिलाया जाए और जेड एन प्राप्त होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड अलग होता है, तो ये भाई क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये जेड एन ओ जो होगा जिंक में से क्या ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है, ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है जेड एन से। अगला क्वेश्चन है कि मानव परिसंचरण तंत्र में सभी शिराएं रक्त को हृदय की ओर ले जाती है, फुसफुसीय शिरा और अन्य शिराओं में क्या अंतर है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा फुसफुसीय शिरा ऑक्सीजन युक्त रक्त ले जाती है, ठीक है, आ, तो यही होगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है, ये देखिए निम्नलिखित में से कौन संयुग्म सुमेलित नहीं है, मतलब गलत कौन है ये आपको बताना है। तो ये पहला ही है, एंथ्रासाइट निम्न श्रेणी के कठोर कोयला होता है, ये गलत बता रहा है, ठीक है, क्योंकि एंथ्रासाइट जो होता है कोयला सबसे उत्तम प्रकार के कोयला होता है और कार्बन की मात्रा 92% होता है एंथ्रासाइट में, याद रखिएगा, ठीक है। एंथ्रासाइट सबसे उत्तम कोयला है, ठीक है। अब अगला सवाल देखते हैं, ये देखिए कह रहा कि कागज, कागज के अपशिष्ट को कैसे कम किया जा सकता है। कागज के अपशिष्ट को अगर कम करना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये दूसरा और तीस, तीसरा, यानी कि उसे नष्ट करके उसे पुनर्चक्रण विधि, ठीक है। कागज के अपशिष्ट को कैसे कम किया जा सकता है, उसकी या तो उसको नष्ट कर दीजिए चाहे पूरा पुनर्चक्रण करिए, इस तरह से हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैंने ये फोर सेट कंप्लीट करा दिया यहाँ।